हेलो गाइस, फर्स्ट चैप्टर की तीसरी वीडियो में आपका स्वागत है। और इससे पहले की दो वीडियो उम्मीद है आपने देखी होगी, उसमें एटॉमिक मॉलिक्यूलर मास और मोल कॉन्सेप्ट के बारे में डिस्कशन हुआ था। आज मोल कॉन्सेप्ट पे वो क्वेश्चन करेंगे जो लास्ट ईयर में स्कूल में पूछे गए, ठीक है। तो अलग-अलग के वी एस है, गवर्नमेंट है, इसके अलावा आपके पास व्हाट्सएप ग्रुप पे मैं आ, क्या नाम है, जो नोट्स हैं जो लास्ट ईयर के अलग-अलग स्कूलों में आए हुए क्वेश्चन हैं, असाइनमेंट है लास्ट ईयर के जितने भी क्वेश्चन हैं, चाहे वो डी ए वी स्कूल है, महाराजा अग्रसेन है, नेशनल पब्लिक है, जितने भी नॉन गवर्नमेंट स्कूल हैं और गवर्नमेंट स्कूल हैं, सभी के लास्ट ईयर के जो क्वेश्चंस हैं वो सारे मैं सेंड कर चुका हूँ, अपने आप उस पर चेक कर लेना व्हाट्सएप ग्रुप पे, ठीक है। <clears throat> तो अभी हम स्टार्ट करते हैं मोल कॉन्सेप्ट के उन क्वेश्चन को करने से पहले हम इस चैप्टर में एक बार चेक कर लेते हैं साइंटिफिक नोटेशन। साइंटिफिक नोटेशन ये चीज़ अच्छी तरह समझ के रखना कि कोई भी जो टॉपिक है आपका इसका वो छूटेगा नहीं, सभी आप लास्ट में मैच कर लेना कि सभी टॉपिक जो है एन सी ई आर टी के वो हो चुके होंगे, ठीक है। तो आज का जो हमारा टॉपिक है वो साइंटिफिक नोटेशन है। तो साइंटिफिक नोटेशन तीन चीज़ें हैं ये total, scientific notation, round off और सिग फिग। सिग फिग का मतलब है सिग्निफिकेंट फिगर। तो ये तीनों के तीनों जो हैं ये आपके पहले टर्म में एग्जाम में पूछे जाते हैं, ठीक है। तो साइंटिफिक नोटे-, नोटेशन से हम आज की क्लास को स्टार्ट करते हैं और फिर लास्ट में हम इसके जो मोल कॉन्सेप्ट के जो क्वेश्चन है वो भी करेंगे। तो साइंटिफिक नोटेशन भी न्यूमेरिकल टर्म है और ये भी कई ये सोचते होंगे कि इसमें आ, हम किस तरह से नोट्स बनाएं। तो आपके जो स्टडी मटेरियल है वो आपके पास पहले से ही आ चुका है, आप ऐप पे उस स्टडी मटेरियल को देख सकते हो। View as a study material पर क्लिक करना है आपको, ठीक है। तो जो रिक्वेस्ट आप सेंड करोगे मेल आईडी डालने के बाद वो मैं एक्सेप्ट कर लूँगा, तो आप वो स्टडी मटेरियल को देख पाओगे। तो अभी जो हम स्टार्ट करने वाले हैं वो है साइंटिफिक नोटेशन। तो साइंटिफिक नोटेशन कईयों को पहले ही पता होगा इसके बारे में। तो साइंटिफिक नोटेशन आपकी जो नई एन सी ई आर टी है ये उस एन सी ई आर टी पर पेज नंबर 11 है, ठीक है, जो नई एन सी ई आर टी है, ठीक है, पेज नंबर 11, या फिर जिनके पास पुरानी एन सी ई आर टी है तो वो 1.414 ये टॉपिक को आप ओपन कर लेना। आप एन सी ई आर टी ओपन करके ही बैठो अगर आप ये सब चीज़ें सीख रहे हो तो। तो साइंटिफिक नोटेशन में जैसे एक वैल्यू है zero point zero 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 two three five, इसको साइंटिफिक नोटेशन में कन्वर्ट करना है। तो आप इसको क्या लिख सकते हो, आपका आंसर आ जाएगा इसको कह देंगे हम टू, एक नंबर के बाद आपको टू लगाना है एक डिजिट के बाद, ठीक है, टू पॉइंट थ्री फाइव। अब टेन की पावर क्या हो जाएगी, वन टू थ्री फोर, ठीक है ना, जो पॉइंट है वो फोर डिजिट तक आया है यहाँ पे, वन टू थ्री फोर, तो ये टेन की पावर माइनस फोर, ठीक है, लेफ्ट से राइट यानी माइनस फोर। इसी तरह से कुछ क्वेश्चन है जैसे four four eight zero zero zero, तो यहाँ पर अभी पॉइंट नहीं दिखाई दे रहा, तो आपका पॉइंट कहाँ पर है, यहाँ पे है, तो हमें कहाँ लगाना है, four point four eight into ten की power one two three four five, तो ये प्लस का फाइव, क्योंकि अब राइट से पॉइंट कहाँ जा रहा है, लेफ्ट की तरफ। तो कईयों को तो ये लगेगा कि यार ये तो बहुत आसान आसान सी चीज़ है, ये इसमें क्या फ़ायदा है इसको करने का, तो ये बहुत ख़ास है। अभी तो आपका बेस है वो क्रिएट हो रहा है थ्री सिक्स, इसका बताओ क्या होगा आंसर, यहाँ पॉइंट है और लगाना एक डिजिट के बाद है, तो three point three six into ten raise to power one two three minus three, ये आंसर हो गया आपका, ठीक है। तो इसी तरह से क्वेश्चन को आगे बढ़ाएं तो six zero zero point zero, इसका क्या करोगे, आंसर है सिक्स पॉइंट जीरो, बाकी जीरो ना लगाओ कोई दिक्कत नहीं है, वन टू तो टेन की पावर सॉरी प्लस का टू, ठीक है, क्योंकि राइट से लेफ्ट में है, और टेन की पावर टू को यानी हंड्रेड को मल्टीप्लाई करोगे दोबारा से वही आ जाएगा आपका, ठीक है। तो और आगे आ, मैं कुछ क्वेश्चन करवा रहा हूँ, जैसे four zero eight point two into ten की पावर माइनस थ्री है, इसका क्या करोगे, तो फोर पॉइंट, ये पॉइंट यहाँ था, ठीक है, तो ये पॉइंट यहाँ आया तो four point zero eight two into ten की पावर क्या हो जाएगी, दो डिजिट यहाँ गए तो यहाँ ये कह रहा है प्लस में होना चाहिए, लेकिन ऑलरेडी नेगेटिव है, तो four point zero eight two ten की पावर आ गई आपकी माइनस वन, ये आपका आंसर हो जाएगा, ठीक है। अब और आप थोड़ा सा और क्रिएटिवली आंसर को, क्वेश्चन को अगर देखो तो एग्जाम में ये क्वेश्चन आया हुआ है, जैसे four zero three two point five into ten की पावर टू, इसका क्या करेंगे, देखो फोर पॉइंट, पॉइंट को यहाँ लाएंगे zero three two five, ten की पावर देखो कितनी होगी, ये पॉइंट एक दो तीन यहाँ गया तो टेन की पावर थ्री होगी, टेन की पावर टू ऑलरेडी थी, तो four point zero three two five into ten की पावर फाइव, तो ये आपका आंसर आ गया प्लस में, ठीक है। तो एक कैटेगरी जो नॉर्मल कैटेगरी है, ठीक है, ये मॉडरेट कैटेगरी है, और ये तो भाई फाइनल कैटेगरी है जो एग्जाम में पूछी जाती है। अब आप सोचोगे साइंटिफिक नोटेशन जैसी आसान चीज़ एग्जाम में, हाँ भाई आई थी, और फिर भी बच्चे नहीं कर पाए। देखते हैं क्या चीज़ है जो आई थी। क्वेश्चन किया गया था साइंटिफिक नोटेशन में बना के दिखाओ इसको सिक्स पॉइंट जीरो टू टू को।
अब बताओ आप क्या करोगे। ये डीएवी में आया था क्वेश्चन, तो इसे क्या करेंगे, 6.022, एक डिजिट के बाद ऑलरेडी पॉइंट है तो 10 की पावर कुछ भी नहीं है तो हम क्या कर देंगे, 0। ये साइंटिफिक नोटेशन है। कभी आप यही आंसर लिखा हो कि यही है, नहीं। तो ऐसी कुछ कैटेगरी है जो एग्जाम में आई थी, ठीक है। तो ये साइंटिफिक नोटेशन आपका पूरा का पूरा क्या हो गया, फिनिश। अब हम अगले उस पर, अ, डिस्कस करते हैं साइंटिफिक नोटेशन के बाद एक और टॉपिक, ये राउंड ऑफ करके टॉपिक है। देखो इन्होंने भी कहा है कि साइंटिफिक नोटेशन की ज़रूरत पड़ती है जब इतनी बड़ी बड़ी वैल्यूज़ को आप लिखते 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 जीरो काउंट करते करते परेशान हो जाते हो, तो इतनी बड़ी वैल्यूज़ को वो क्या कर देते हैं, बड़े शॉर्ट में लिख देते हैं इस तरीके से कि भाई ये जो वैल्यू है ये है six point zero two two into ten की पावर ट्वेंटी टू। अब सोचो, या 23, ये 1 मोल की वैल्यू है, as you know very well, ये 1 मोल की वैल्यू है, ठीक है। तो अब 23 बार जीरो लिखने से अच्छा है, या फिर जीरो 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 बीस बार जीरो लिखने, लिखने से अच्छा है कि आप इसको पावर में रिप्रेजेंट कर दो, इसलिए साइंटिफिक नोटेशन की ज़रूरत पड़ी थी। आमतौर पर साइंटिफिक नोटेशन कहाँ इस्तेमाल होती है, जब वैल्यू एक्सट्रीमली लार्ज हो या फिर जब वैल्यू एक्सट्रीमली स्मॉल हो। जैसे एक प्रोटॉन का मास कितना होता है, प्रोटॉन, प्रोटॉन तो छोड़ो, आप एटम को भी नहीं देख सकते अपनी खुली आंखों से, ठीक है। एटम के अंदर जो न्यूक्लियस होता है उसके अंदर जो प्रोटॉन और न्यूट्रॉन होते हैं उनमें से एक प्रोटॉन का कितना मास होता है, तो आंसर है 1.66 इंटू टेन की पावर माइनस ट्वेंटी फोर ग्राम। अब आप अंदाज़ा लगाओ, आपको लेफ्ट में 24, 23 टाइम जीरो लिखना पड़ेगा, 0.00, 24 बार, ठीक है। तो जब वैल्यू एक्सट्रीमली स्मॉल हो या लार्ज हो तो हम ये साइंटिफिक नोटेशन हमारी बहुत ज़्यादा मदद करती है, ठीक है। तो इसी तरह से आगे चलते हैं, राउंड ऑफ। राउंड ऑफ की भी बहुत ज़्यादा ज़रूरत होगी इसमें, और एक बार चेक कर लेते हैं ये राउंड ऑफ का तुम्हारा सेक्शन है भी या नहीं है, और जो साइंटिफिक नोटेशन जो है इसको भी हम देखेंगे कि कहाँ कहाँ पे ये साइंटिफिक नोटेशन दे रखा है, ठीक है। साइंटिफिक नोटेशन के साथ साथ जो राउंड ऑफ है ये भी मैं एक एक्स्ट्रा है ये करवा देता हूँ कि किस तरह से राउंड ऑफ का इस्तेमाल करते हैं और कौन कौन सी कैटेगरी है जो आती है। आपको लगेगा यार ये भी बहुत आसान है, लेकिन अब आप खुद ही इस्तेमाल कर लेना अपने दिमाग में कितना आसान है। क्वेश्चन है round off the following up to one place after decimal. Round off the following up to one place after decimal.
ठीक है, ये क्वेश्चन है। तो कैसे? फर्स्ट पार्ट है इसका 4.44, तो इसका राउंड ऑफ करना है। डेसिमल के बाद एक ही, एक ही प्लेस आना चाहिए, वन प्लेस आफ्टर डेसिमल। ठीक है, यहाँ पर डेसिमल के बाद दो प्लेस हैं। तो बताओ इस फोर की वजह से इस फोर का क्या होगा? अगर पाँच से कम वैल्यू होती है तो पहली वाली वैल्यू एज इट इज़ रहती है। दिस इज़ योर आंसर। ठीक है, अब बताना आपको इसका क्या होगा, सिक्स पॉइंट फोर थ्री टू। अब डेसिमल के बाद थ्री प्लेस हैं तो टू की वजह से क्या होगा, थ्री का बताओ एज इट इज़, थ्री की वजह से फोर का क्या होगा एज इट इज़, तो ये आपका आंसर हो गया। सिमिलरली और देखो four point three three nine, nine की वजह से थ्री का क्या होगा, फोर हो गया, लेकिन फोर की वजह से थ्री का क्या होगा, एज इट इज़ आंसर। तो ये one place after the decimal. फिर से आपको ये लग रहा होगा कि यार ये तो बहुत आसान है, ठीक है आ जाओ मॉडरेट पे, बताओ इसका क्या करते हैं आप। Eight point seven nine eight, number four, eight की वजह से नाइन का क्या होगा, टेन होगा, लेकिन टेन तो लिख नहीं सकते ना, तो फिर एक आगे वाली वैल्यू को भी ले लो। एट की वजह से सेवेंटी नाइन का क्या होगा, एट्टी, जीरो की वजह से एट का क्या होगा, eight. This is your answer. ठीक है ना। अगर ऐसी सिचुएशन आए जिसमें नाइन आ जाए तो नाइन को तो टेन लिख नहीं सकते ना हम, तो हमें अगला ग्रुप बना लेना होगा। तो सेवेंटी नाइन की वजह से ये क्या हो जाएगा, एट की वजह से सेवेंटी नाइन का एट्टी और एट्टी का एट। ठीक है, और अपने आप करके दिखाओ eight point nine nine zero, nine nine nine, nine की वजह से नाइन्टी नाइन का क्या, नाइन की वजह से नाइन का क्या होगा, टेन नहीं बन रहा, ग्रुप बना दो। नाइन, नाइन्टी नाइन क्या होगा, हंड्रेड, ये भी नहीं बन रहा तो एक और ग्रुप बना दो। एट नाइन्टी नाइन का क्या होगा, नाइन हंड्रेड, तो जीरो जीरो का zero, one digit after the decimal. अब तीसरा और लास्ट और सबसे फाइनल लॉजिक जो इस्तेमाल होता है राउंड ऑफ में, देखते हैं आप कितने बता पाओगे। Eight point six six five, okay, अब तो पाँच ही आ गया। अब पाँच की वजह से, फाइव की वजह से सिक्स का क्या होगा, सेवन या सिक्स? आंसर है अगर फाइव से पहले वाला क्या हो, इवन हो, तो उसको सेम रखो, तो आंसर आ गया 8.66। अब 6 की जैसे 6 का क्या होगा, 7। This is your answer. अगर ये क्वेश्चन ऐसा होता 8.75, अब इससे पहले वाला देखो क्या है, अब की बार ऑड है, ऑड है तो इंक्रीज कर दो, ठीक है, तो 5 की वजह से इसका क्या हो जाएगा 8.8। This is your answer. ठीक है, तो ये एक्सट्रीम लेवल था और इसका इस्तेमाल न्यूमेरिकल में बहुत करते हैं। तो उम्मीद है आपको ये चीज़ समझ में आई होगी कि इवन है तो सेम रहेगा, लेकिन अगर ऑड है तो इंक्रीज होगा। ठीक है, इवन है तो सेम रहेगा, ऑड है तो इंक्रीज हो जाएगा इसमें। तो ये साइंटिफिक नोटेशन ख़त्म, राउंड ऑफ ख़त्म। कल की क्लास में तो भाई आपका बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट टॉपिक करने वाले हैं हम, कौन सा है, significant figure. Significant figure exam में आती ही आती है, चाहे वो एक मार्क की आए तो, लेकिन आएगी ज़रूर। तो आगे चलते हैं। अब कल की क्लास में हमने जो मोल कॉन्सेप्ट पे न्यूमेरिकल किए थे उसके बारे में क्वेश्चन करेंगे। तो मोल कॉन्सेप्ट के बारे में आपने सीखा, तो इससे हम बहुत कुछ बता सकते हैं। जैसे मान लो मेरे हाथ में एक ये कॉइन है और ये कॉइन का आप मान लो आयरन का बना हुआ है और ये 4 ग्राम आयरन की, अ, का ये कॉइन है, तो मैं बता सकता हूँ कि इसके अंदर कितने सारे एटम्स होंगे आयरन के। जैसे मेरे पास एक ये नेल है, इस नेल में हम ये बता सकते हैं कि ये अगर मान लो निकल का बना हुआ है और इसका जो वेट है ये 3 ग्राम निकल है, तो मैं बता सकता हूँ कि इसके अंदर कितने निकल्स के एटम होंगे। ठीक है, जैसे ये रिंग है और इस रिंग में ये प्लेटिनम की रिंग है, तो इस प्लेटिनम की रिंग के अंदर मान लो इसका वज़न है, अ, इसका 6 ग्राम प्लेटिनम है, तो अब मैं इसके अंदर बता सकता हूँ कि इसके अंदर प्लेटिनम के कितने, कितने, अ, एटम्स होंगे। ये सब मोल कॉन्सेप्ट है और बड़ा सिंपल वे में। देखो करना क्या था, ये जो वैल्यू दे रखी है हमारे पास नंबर ऑफ मोल का फॉर्मूला होता है mass in gram upon molar mass, mass in gram 4 gram, molar mass जो भी है आयरन का 56 ग्राम पर मोल। ठीक है, तो ग्राम से ग्राम कैंसिल आउट और ये कैंसिल करके जो भी आंसर आएगा आपका, जैसे ये आंसर आ गया आपका four by fifty six, one by fourteen, one by fourteen mole. अब एक मोल में कितने एटम होते हैं, 6.0, ये जो एक मोल आयरन में होंगे six point zero two two into ten की पावर 23 आयरन एटम्स।
तो हम बता सकते हैं कि वन बाई फोर्टीन में मोल ऑफ आयरन में कितने होंगे, क्या मल्टीप्लाई, जो भी आंसर आएगा वो आपके आयरन एटम आ गए। ऐसे हम निकल के बारे में, ऐसे हम, अ, प्लेटिनम के, हमें चाहिए क्या, सिर्फ इनका मोलर मास जो कि आपकी एनसीईआरटी में लास्ट में दे रखा है। तो आगे की क्लास में हम उसी मोल कॉन्सेप्ट पे न्यूमेरिकल करेंगे, जो भी हमारे एनसीईआरटी, आउट ऑफ एनसीईआरटी जितने भी होंगे वो सारे के सारे करेंगे। और ये करने के बाद आप मान के चलना आपने मोल कॉन्सेप्ट को अच्छी तरह से सीख लिया। तो ये क्वेश्चन नंबर टेन आपकी एक्सरसाइज एनसीईआरटी की है। In three mole of ethane calculate करके दिखाओ। Number one, number of mole of carbon atoms कितने हैं इसके अंदर, number of mole of carbon atoms, ठीक है। तो देखो थ्री मोल ऑफ इथेन, ये आपकी आंसर एक्सरसाइज का वन पॉइंट टेन क्वेश्चन है और इसका पहला पार्ट हम कर रहे हैं। क्या है, number of mole of carbon atom निकालने हैं। पहले तो मैं वन मोल इथेन की बात करता हूँ, सी टू एच सिक्स के अंदर कितने, क्या मोल कार्बन एटम ही निकालने तो फिर तो आसान ही होगा। कितने मोल, ये वन मोल इथेन है पूरा का पूरा, इसके अंदर कार्बन कितने हैं, दो, तो हम लिखेंगे टू मोल कार्बन, ये हो गया टू मोल कार्बन हो गया। तो वो पूछ रहा है बताओ थ्री मोल में कितने होंगे इथेन में, तो सिंपल यार, थ्री मोल में कितने हो गए, टू इंटू में थ्री मोल कार्बन यानी सिक्स मोल कार्बन, ये हो गया। सेकंड क्वेश्चन, सेकंड क्वेश्चन है number of mole of hydrogen atom. Okay, same process, one mole ethane के अंदर हाइड्रोजन कितने हैं, ये भी सिक्स मोल हाइड्रोजन है, ठीक है। तो फिर थ्री मोल इथेन के अंदर कितने होंगे, एटीन मोल हाइड्रोजन हो गए, खत्म। इसी तरह से इसका थर्ड पार्ट है क्या, number of molecule of ethane बताने हैं, number of molecule of ethane, ठीक है। तो वन मोल इथेन के अंदर मॉलिक्यूल कितने हो जाएंगे, six point zero two two into ten raise to power twenty three ethane molecule. तो बताने हैं number of molecule of ethane कितने हैं थ्री मोल में, तो थ्री मोल इथेन तीन से मल्टीप्लाई कर दो, ट्वेंटी थ्री, जो भी आंसर आएगा six six zero eighteen into ten की power twenty three ethane molecule. अब इस बात पे ध्यान देना कि देखो ये साइंटिफिक नोटेशन में नहीं है, आपको साइंटिफिक नोटेशन में करना है जो अभी अभी सीखा है आपने। क्या हो जाएगा one point eight zero six six ten की पावर बताओ यहाँ क्या हो जाएगी, वन ट्वेंटी थ्री यहीं थी तो ये होगी ट्वेंटी फोर इथेन मॉलिक्यूल।
हो गया, ठीक है। तो ये कॉन्सेप्ट हैं, आपको ये सीखने होंगे। तो step by step, step by step आप दस क्वेश्चन करेंगे हम नियरली, तो ये सारे के सारे लेवल तक आप पहुंच जाओगे, ठीक है। और भी देखते हैं, इसमें एक क्वेश्चन है, how much copper can be obtain from hundred gram of copper sulphate. Simple, hundred gram copper sulphate में से कॉपर कितना है, इसको भी यहीं कर देते हैं, इतना ज़्यादा प्रोसेस बड़ा है नहीं इसका। ये देखो, ये आपकी एक्सरसाइज का वन पॉइंट सेवन है और इस पे लगा दो मोस्ट इम्पोर्टेंट, ठीक है, क्योंकि ये एग्जाम में आ चुका है। तो हंड्रेड ग्राम कॉपर सल्फेट में कितने कॉपर होंगे, पहले तो कॉपर सल्फेट का मॉलिक्यूलर मास निकाल लो। कॉपर का कितना होगा सिक्सटी थ्री पॉइंट फाइव, सल्फर का होगा थर्टी टू, ऑक्सीजन का होगा सिक्सटीन इंटू में फोर। जो भी आंसर आएगा वो ऐड करके लिख लेंगे हम। तो ऐड करने के बाद जो आंसर आएगा वो आएगा वन फिफ्टी नाइन पॉइंट फाइव, ये आ गया वन फिफ्टी नाइन पॉइंट फाइव, ठीक है। अब बात आती है कि हमने इसको ऐड तो कर दिया, हम इसकी यूनिट क्या लिखें। क्या हमने ये एटॉमिक मास यूनिट निकाली है, मॉलिक्यूलर मास निकाला है, तो उसमें यूनिट क्या होती है, यूनिफाइड। हम तो यहाँ पर बोल देंगे कि हमने मोलर मास निकाला है, तो यूनिट क्या होगी, ग्राम पर मोल, यानी हमने एक मोल ले रखा था ये, ठीक है ना। तो एक मोल, एक मोल कॉपर सल्फेट में कितना वजन होगा, इतना ग्राम, ठीक है। तो बता दो वन फिफ्टी नाइन ग्राम, one fifty nine point five gram, one fifty nine point five gram copper sulphate contain कितना copper, sixty three point five gram copper. Clear. Mole concept हमने कल सीखा ही था, वन मोल में जितनी वैल्यू होती है वो असल में उसके एटॉमिक मास के जितने भी जो सम होता है उनके बराबर होती है। सिंपल है, मोल सभी के एटॉमिक मास का सम कर दो, वो जितना भी ग्राम में आ गया उतना वजन कितना होगा, वन मोल कॉपर सल्फेट का होगा, इतना हो गया। तो वन ग्राम में बताओ क्या होगा, सिक्सटी थ्री पॉइंट फाइव डिवाइड क्या हो जाएगा वन फिफ्टी नाइन पॉइंट फाइव, और हंड्रेड ग्राम में बता दो क्या होगा, मल्टीप्लाई बाई हंड्रेड, आपका आंसर आएगा कितना हो गया कॉपर इसमें, मैं देख के लिख देता हूँ thirty nine point eight one gram, इतना कॉपर प्रेजेंट है इसके अंदर। ये मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन था। तो वन मोल कॉपर सल्फेट मान के चल सकते हो, इतना ग्राम होता है, तो इतने ग्राम कॉपर सल्फेट में इतने ग्राम क्या होगा, कॉपर होगा, तो हंड्रेड ग्राम में कितना होगा, आपका आंसर आपके सामने। ये हो गया क्वेश्चन आपका, ठीक है। तो और एनसीईआरटी के का एक क्वेश्चन और है, उसकी तरफ भी देखते हैं एक बार, उसका क्या आंसर आएगा।
एनसीईआरटी का अगला क्वेश्चन निकाल लो, one point three, one point three three तो हो ही गया लास्ट क्लास में, ये है one point two eight, one point twenty eight, ये और निकाल लो। ये आपकी एनसीईआरटी पे one point twenty eight, twenty eight page पे ही है, वाह, ट्वेंटी एट पे ट्वेंटी एट निकाल लो। Which one of the following have the largest number of atoms, किसके सबसे ज़्यादा एटम्स होंगे? ये तो आज की क्लास की शुरुआत में कुछ डिस्कस हुआ था ऐसा, किसके सबसे ज़्यादा नंबर ऑफ एटम्स होंगे? तो देखो सबसे पहले है one gram, one gram gold, ठीक है, और क्या ले रखा है इन्होंने, नंबर टू पे भी देख लेते हैं, वन ग्राम सोडियम, और क्या ले रखा है तीसरे नंबर पे वन ग्राम लिथियम, और यहाँ फोर्थ पे क्या ले रखा है one gram chlorine. Largest number of atoms किसमें होंगे? स्टार्ट कर देते हैं भाई, एटम्स निकालने ना, नंबर ऑफ मोल निकाल लो। नंबर ऑफ मोल क्या होता है, स्मॉल एम अपॉन में कैपिटल एम, तो यहाँ स्मॉल एम कितना है आपका वन ग्राम, और कैपिटल एम इसका कितना हो जाएगा one ninety seven, one ninety seven, ठीक है, गोल्ड का जो भी है मास, एटॉमिक मास। इसी तरह से इसका नंबर ऑफ मोल निकाल लो, इसका नंबर ऑफ मोल हो जाएगा आपका वन ग्राम, इसका होगा twenty three gram per mole, molar mass, formula वही mass in gram molar mass. इसका भी सेम निकाल लो, N is equal to mass in gram upon molar mass, one gram divided by इसका कितना हो गया हाइड्रोजन हीलियम लिथियम सिक्स हो गया, ठीक है, तो one by six, one by ninety one seven, ये हो गया, ये हो गया, ये सारे नंबर ऑफ मोल निकल रहे हैं। हमें क्या निकालने हैं, एटम्स। तो वन मोल में कितने होते हैं, वन मोल गोल्ड में कितने एटम होते हैं, six point zero two two ten की पावर ट्वेंटी थ्री, तो फिर one by nine, one ninety seven में कितने होंगे, जितने डिनोमिनेटर है वो इस वैल्यू को कम कर देगा, six point zero two ten की पावर ट्वेंटी थ्री, ये आ गया आपका गोल्ड का। इसी तरह इसको मल्टीप्लाई कर देंगे six point zero two two ten की पावर ट्वेंटी थ्री, ये एटम्स किसके आ गए आपके सोडियम के।
इसी तरह इसको मल्टीप्लाई कर देंगे, इसी तरह इसको कर देंगे, small M upon capital M, small M one gram, capital M इसका हो गया तुम्हारा, क्लोरीन का थर्टी फाइव पॉइंट फाइव होता है तो सेवेंटी वन हो गया। ठीक है, ये तो साफ साफ पता लग रहा है कि जिसकी डिनोमिनेटर वैल्यू ज़्यादा होगी उसके नंबर ऑफ एटम्स कम आएंगे, जिसकी डिनोमिनेटर वैल्यू कम होगी उसके नंबर ऑफ एटम्स ज़्यादा आएंगे। तो करेक्ट आंसर ये रहा। ठीक है ना, इसके नंबर ऑफ एटम्स क्या आएंगे, one point six multiply by six point zero two two ten की पावर ट्वेंटी थ्री लिथियम एटम्स। तो ये आंसर आ जाएगा आपका सबसे ज़्यादा। यही पूछ रखा था उसने किसके सबसे ज़्यादा होंगे। अब कुछ क्वेश्चन ऐसे हैं जो आपके आउट ऑफ एनसीईआरटी हैं, तो उनको भी एक बार ट्राई कर लेते हैं कैसे क्वेश्चन है वो आउट ऑफ एनसीईआरटी वाले। ये देखो, ये सारे क्वेश्चन हैं वो लास्ट ईयर में किसी न किसी ईयर में पूछे जा चुके हैं। तो ये क्वेश्चन और देखो एक बार, ये क्वेश्चन अभी अभी हमने किया है, ख़त्म हो गया ये तो, ये ख़त्म हो गया। How much copper, how much copper are obtained from hundred gram of copper sulphate. देख लो ये के वी टू थाउजेंड थर्टीन में पूछा था। अब ऐसे बाकी के, जो क्वेश्चन है इनके आंसर आप निकाल लो, तो ये लगा लो आपका mole concept top to top सारा ख़त्म। एक एक करके ट्राई करते हैं। Calculate the number of, calculate number of carbon atoms in इतने ग्राम ग्लूकोज, इसके अंदर कितने कार्बन एटम होंगे। ठीक है, तो जो सेकंड क्वेश्चन है इससे शुरुआत करते हैं। क्वेश्चन है calculate the number of carbon atoms in thirty four point two gram of glucose. ठीक है, इसमें कार्बन एटम्स बताने हैं आपको। तो सबसे पहले मैं लिख देता हूँ thirty four point two gram of glucose C six H twelve O six. इसके अंदर सिर्फ और सिर्फ क्या बताने, कार्बन एटम्स बताने, कार्बन एटम्स। तो देखो हर चीज़ की एक बारीकी है, उसको ध्यान से, जो हमने सीखा है वो बेस है, और जो ये आ रहे हैं ना ये एग्ज़ाम में आ रहे हैं, ये देखो ये सारे एग्ज़ाम में आए हुए हैं ये। ठीक है, तो ये आपको अगर ये सीखते हो तो आपका जो बेस है वो अपडेटेड हो जाता है, अपग्रेड पे चला जाएगा जो लेवल है। तो क्वेश्चन क्या है कि इसमें हमें बताना है कि इतने में कितने एटम्स हैं। बिल्कुल भी टेंशन नहीं लेनी है आपको, हर अगर मोल तक पहुंच गए तो आप सारा आंसर आपके पास आ गया। तो देखो नंबर ऑफ मोल निकाल लेते हैं। सबसे पहले number of mole, mass in gram upon molar mass. Mass in gram कितना है, thirty four point two. Molar mass इसका गिवन भी होगा वैसे तो वन एटी होता है, निकाल लो आप बेशक से इसको। ठीक है, तो ये वन एटी आ गया। नंबर ऑफ मोल आ गए किसके आपके, इसके।
और अगर आपको इसी से ही बहुत जल्दी से कैलकुलेशन करनी है और आप एटम्स भी निकालना चाहते हो तो आप पहले पूरे ग्लूकोज के मॉलिक्यूल निकाल सकते हो कि एक मोल, जैसे अभी मैं इसको दो तरीके से करवा दूंगा, दोनों तरीके आप चेक कर लेना। पहले, पहला तरीका हम नंबर ऑफ मोल किसके निकाल रहे हैं, ग्लूकोज के निकाल रहे हैं। तो हमारे जो नंबर ऑफ मोल आए हैं वो आगे 34.2 डिवाइडेड बाई 180, ये आगे 0.19 मोल, ठीक है। अब 0.1 मोल ग्लूकोज कंटेन कितने, 6.022 10 की पावर 23 ग्लूकोज मॉलिक्यूल, मॉलिक्यूल, ठीक है। सुनते रहना ध्यान से जो मैं बोल रहा हूँ। तो 0.19 में कितने होंगे मोल ग्लूकोज कंटेन, सीधा सीधा मल्टीप्लाई 6.022 10 की पावर 23। तो जो भी हमारा आंसर आएगा, जैसे मल्टीप्लाई 6.022 और ये आंसर आया हमारा 1.144 इंटू टेन की पावर 23, इतने ग्लूकोज मॉलिक्यूल होते हैं 34.2 ग्राम ग्लूकोज के अंदर, इतने ग्लूकोज मॉलिक्यूल होते हैं 1.144 टेन की पावर 23 ग्लूकोज। लेकिन उन्होंने तो ग्लूकोज मॉलिक्यूल पूछे ही नहीं, उन्होंने पूछे कार्बन मॉलिक्यूल बताओ। तो जब मॉलिक्यूल ही पता लगे, कार्बन एटम्स बताओ, सॉरी, तो मॉलिक्यूल ही पता लगे तो फिर क्वेश्चन रहता है नहीं कुछ भी। क्या है, हम लिख देंगे one molecule of C six H twelve O six, एक पूरे मॉलिक्यूल में बताओ कितने कार्बन होते हैं, is equal to 6 carbon. तो फिर इतने मॉलिक्यूल में कितने होंगे, 1.144 इंटू टेन की पावर 23 मॉलिक्यूल ऑफ कार्बन कितने होंगे, सीधा सीधा मल्टीप्लाई 6 इंटू 1.144 इंटू टेन की पावर 23, ठीक है। तो इंटू में 6, ये आपका आंसर आ गया अप्रॉक्स 6.86 टेन की पावर 23 कार्बन एटम्स, ये आंसर हो गया। अब आप इतने बड़े प्रोसेस को चाहो तो बहुत शॉर्ट में भी कर सकते हो, ये तो करना पड़ेगा पड़ेगा, ये दो लाइन तो करनी करनी पड़ेगी। इतने बड़े प्रोसेस के लिए मैं यहाँ पे एक छोटा सा प्रोसेस बता देता हूँ। आप चाहते तो ये सारे के सारे को इस वाले फॉर्मूले से भी निकाल सकते थे। मास इन ग्राम ये रहा 34.2, मोलर मास 180 है, ये निकालना है, ये 6.022 टेन की पावर 23, <clears throat> क्रॉस मल्टीप्लाई सेम आंसर आ गया। ये भी फॉर्मूला था ना, फॉर्मूले तो हमारे इनमें से सभी यूज हुए हैं।
ठीक है, तो अगले न्यूमेरिकल की तरफ चलते हैं। जो अगला न्यूमेरिकल है, ये फॉर्मूला तो आपको पता ही थे, ये भी एक फॉर्मूला था और ये भी एक फॉर्मूला था। ठीक है, अगले न्यूमेरिकल की तरफ चलते हैं। Next numerical, how many atoms of magnesium are present in 94 unified of magnesium. Okay, ये देखो 94 यूनिफाइड ऑफ मैग्नीशियम बोल दिया और इसके अंदर बताना है कितने मैग्नीशियम के एटम्स हैं। 2015 में आया था ये question. How many atoms of magnesium are present in 96 unified of magnesium, 96 unified of magnesium. तो देखो भाई इस क्वेश्चन में सबसे पहले यूनिफाइड के बारे में तो सभी को पता है, वन मैग्नीशियम एटम के अंदर <clears throat> कितना एटॉमिक मास यूनिट है? आंसर 12, ठीक है ना, 12 यूनिफाइड। ये तो इसके जितने भी प्रोटॉन हो गए वो लिख दिया आपने। तो एटॉमिक नंबर के अलावा एटॉमिक मास कितना होता है इसका, 24 यूनिफाइड। तो देखो 24 unified of magnesium is equal to कितना, 1 मैग्नीशियम एटम। ये 24 यूनिफाइड सिंपल लैंग्वेज में करते हैं, 1 मैग्नीशियम एटम। तो 1 यूनिफाइड में कितना हो गया, 1 बाई ट्वेंटी फोर, और 96 यूनिफाइड में कितना हो गया, मल्टीप्लाई बाई 96 मैग्नीशियम एटम। तो चेक करो ये कैंसिल हो रहा है, 4, आंसर आ गया 4 मैग्नीशियम एटम, ये आंसर हो गया। अभी अभी आपने जो सेक्शन देखा कि, अ, मैग्नीशियम का, मैग्नीशियम का 1 magnesium atom is equal to कितना, 24 यूनिफाइड। ठीक है, इसी को हम क्या लिख सकते हैं, 24 एटॉमिक मास यूनिट। हालांकि मैं लास्ट क्लास में बता चुका हूँ, मैं फिर से एक बार क्लियर करके बता दूं आपको कि एटॉमिक मास यूनिट कुछ नहीं होती। देखो एटम्स इतने छोटे-छोटे एटम्स होते हैं, इतने स्मॉल एटम होते हैं कि उनको रिप्रेजेंट करने के लिए उन्होंने कुछ नहीं, क्या बोल दिया कि आप ए एम यू का इस्तेमाल कर लो यार। अब वन ए एम यू कुछ नहीं है, वन एटॉमिक मास यूनिट कुछ नहीं है, यही तो एक प्रोटॉन या फिर यही तो एक न्यूट्रॉन के मास के बराबर है। एक प्रोटॉन या एक न्यूट्रॉन का मास कितना होता है, नियरली 1.66 टेन की पावर माइनस ट्वेंटी फोर ग्राम, यानी यही न्यूट्रॉन का मास है, यही प्रोटॉन का मास है, यही ए एम यू की वैल्यू है और कुछ नहीं है। जिस बच्चे ने ये समझ लिया वो सारी कहानी को समझ गया।
आपको क्या लगता है कि कार्बन का जो प्रोटॉन है वो अलग होता होगा और आयरन का जो प्रोटॉन है वो अलग होता होगा? नहीं, कुछ नहीं, वही प्रोटॉन वो है, वही प्रोटॉन ये है। समझो मेरी बात को, कार्बन के अंदर यही प्रोटॉन कितने हैं? सिक्स हैं। आयरन के अंदर यही प्रोटॉन कितने हैं? ट्वेंटी सिक्स हैं। ये प्रोटॉन की संख्या ज़्यादा होने की वजह से, न्यूट्रॉन की और प्रोटॉन की संख्या ज़्यादा होने की वजह से जो आयरन है ये अलग एलिमेंट शो होता है और कार्बन अलग एलिमेंट हो जाता है। प्रोटॉन अभी भी वही रहते हैं, वही एक प्रोटॉन, इसका एक प्रोटॉन यहाँ ले आओ, इसका एक प्रोटॉन यहाँ ले आओ, दोनों देखने में एक जैसे होंगे प्रोटॉन। न्यूट्रॉन भी देखने में एक जैसे होते हैं, ठीक है ना, न्यूट्रॉन भी। तो ये प्रोटॉन, ये न्यूट्रॉन, यहाँ भी ये प्रोटॉन, ये न्यूट्रॉन। वो बात अलग, यहाँ पर प्रोटॉन और न्यूट्रॉन ज़्यादा होते हैं, सिक्स प्रोटॉन सिक्स न्यूट्रॉन, इस तरीके से। इस तरह से यहाँ पर ट्वेंटी सिक्स इसके हो गए आपके प्रोटॉन हो गए, और इसी तरह से न्यूट्रॉन की जो अमाउंट है वो आ, मिल के बनाएगी इसकी फिफ्टी सिक्स, ठीक है ना। तो तीस के करीब न्यूट्रॉन होते हैं इसमें। सेम चीज़ है, one A M U one proton और वन न्यूट्रॉन के मास के बराबर होता है और कुछ नहीं होता वन ए एम यू. कार्बन को कह देते हैं इसका यार आंसर है बारह ए एम यू, हाँ ठीक है बारह ए एम यू है, तो बारह को मल्टीप्लाई कर दो। अगर कार्बन के एक एटम का, कार्बन के एक एटम का वजन आपको ग्राम में निकालना है तो इस बारह को मल्टीप्लाई कर दो ए एम यू से, जो कि होता है one point six six into ten की power minus twenty four gram. तो ये देखो मल्टीप्लाई करने के बाद, मल्टीप्लाई करने के बाद एक बार मैं दिखा देता हूँ, ट्वेल्व इंटू में वन पॉइंट सिक्स सिक्स जो भी आया है nineteen point nine two into ten की पावर माइनस ट्वेंटी फोर ग्राम, या फिर कह लो one point nine nine two ten की power minus twenty three, twenty three gram, ये आपके एक एटम कार्बन का वजन है ग्राम में। वैसे ही आप मैग्नीशियम के एक कार्बन एटम का वजन निकाल सकते हो, बड़ा सिंपल है। क्या ट्वेंटी फोर ए एम यू होता है ना, कुछ नहीं करना आपको, ट्वेंटी फोर को मल्टीप्लाई कर दो one point six six into ten की पावर माइनस ट्वेंटी फोर ग्राम से, तो आपका एक मैग्नीशियम एटम का वजन ग्राम में आ जाएगा ऐसे। और एक मैग्नीशियम एटम के अंदर कितने होते हैं, बारह प्रोटॉन और बारह ही क्या होते हैं, न्यूट्रॉन होते हैं। और प्रोटॉन और न्यूट्रॉन होते क्या हैं, यही तो ए एम यू होते हैं। ये देखो वन प्रोटॉन वन न्यूट्रॉन, तो टोटल कितने हो गए ट्वेंटी फोर, तो ट्वेंटी फोर को हमने क्या मान लिया, ए एम यू। देखो बारह ये हैं और बारह ये हैं, तो एक ही एटम के अंदर बारह और बारह, total number of proton neutron कितने हो गए, ऐड करेंगे तो ट्वेंटी फोर हो गए। ट्वेंटी फोर प्रोटॉन न्यूट्रॉन क्या मानते हैं, ए एम यू, तो ट्वेंटी फोर ए एम यू हो गया।
क्योंकि एक प्रोटॉन एक एएमयू के बराबर है, एक न्यूट्रॉन एक एएमयू के बराबर है। तो दोनों को ऐड कर दो 24, तो 24 एएमयू हो गया। मल्टीप्लाई कर दो। ऐसे आयरन का निकालना है आपको, दोनों को ऐड कर दो, कितना आ गया 56, 56 एएमयू आ गया, ठीक है। 56 को मल्टीप्लाई कर दो, one point zero, one point six six ten की पावर माइनस ट्वेंटी फोर, जो कि एएमयू की वैल्यू होती है। ग्राम में आपका एक आयरन एटम का वजन किस में आ गया, ग्राम में आ गया। तो जिसे सीखना है और समझना है तो वो इतनी बार में समझ गया होगा कि एक कार्बन का एटम, कार्बन एटम का वजन ग्राम में कितना होता है, एक आयरन के एटम का वजन ग्राम में कितना होता है और एक मैग्नीशियम के एटम का वजन ग्राम में कितना होता है। ठीक है, यही एएमयू है। आपके जो स्क्रीन पे पूरा एएमयू एक्सप्लेन है, एटॉमिक मास यूनिट कहते हैं इसी को ही, ठीक है, एटॉमिक मास यूनिट। आगे न्यूमेरिकल की तरफ चलते हैं, ये भी हो गया ख़त्म। अगला क्वेश्चन है, तो अगले न्यूमेरिकल की तरफ चलते हैं। ये है क्वेश्चन नंबर फोर, और क्वेश्चन नंबर फोर में कहा है calculate mass of twelve point zero four four into ten की power twenty three atoms of sulphur. ठीक है, इसका मास इन ग्राम निकालना है। वैसे तो समझ में आ ही गया होगा, ये वही फॉर्मूला है, small M upon capital M और गिवन पार्टिकल यानी गिवन एटम अपॉन में एवोगैड्रोज नंबर। ठीक है, तो यहाँ से स्मॉल एम जो है वो हमें निकालना है, कैपिटल एम दे रखा है इसका सल्फर का थर्टी टू, एवोगैड्रो जो है ये एवोगैड्रो की जो वैल्यू है ऊपर twelve point zero four four into ten raise to power कितना ट्वेंटी थ्री, और सॉरी ये नंबर ऑफ गिवन पार्टिकल है, और ये एवोगैड्रो है six point zero two two ten की पावर ट्वेंटी थ्री। कैंसल, ये तो दो से गया, क्रॉस मल्टीप्लाई, आंसर आया सिक्सटी फोर ग्राम। ये आपका सिक्सटी फोर ग्राम है इसका सल्फर का मास इन ग्राम। ठीक है, इसी तरह से और न्यूमेरिकल आप चेक कर सकते हो। और इसमें क्वेश्चन नंबर फाइव है, ये रहा question number five. What will be the mass of one molecule of C O two? One molecule of C O two, इसका मास इन ग्राम निकालना है आपको। एक तरीका नहीं ढूंढ पाते, मैं तुम्हें दो तरीके से करवाता हूँ इसको, इसी क्वेश्चन को। ठीक है, तो दोनों तरीके चेक करना। जैसे one molecule of C O two, भाई one molecule of C O two का इतना तो पता होगा एटॉमिक मास यूनिट कितनी होती है एक मॉलिक्यूल की। निकालेंगे तो भाई यहाँ से कार्बन का हो गया आपका मास ट्वेल्व, ऑक्सीजन का हो गया सिक्सटीन टू ज़ा थर्टी फोर, तो आंसर आ गया आपका, ऐड कर दे तो forty four atomic mass unit. और अभी थोड़ी देर पहले ही समझाया था वन एटॉमिक मास यूनिट कितने के बराबर होता है भाई, वन एटॉमिक मास यूनिट बराबर होता है one point six six ten की पावर माइनस ट्वेंटी फोर ग्राम के। वन एटॉमिक मास यूनिट यानी वन एक प्रोटॉन या फिर एक न्यूट्रॉन का जो वजन ग्राम में होता है वो इतना होता है, उसी को हम क्या कह देते हैं वन एटॉमिक मास यूनिट। तो बता दो 44 एटॉमिक मास यूनिट कितने के बराबर होगा, तो 44 A M U is equal to 44 multiply by six one point six six ten की पावर माइनस ट्वेंटी फोर ग्राम। तो जो भी आपका आंसर आएगा वो आएगा seven point three zero ten की पावर माइनस ट्वेंटी थ्री ग्राम। ये आंसर आ गया आपका। एक तरीका और देखो इसका, ये तो सिंपल, ये अभी भी थोड़ी देर पहले समझा था, ऐसे भी कर सकते हो। अब वन मोलिक्यूल सी ओ टू की बात हो रही है ना, ठीक है, इसके बारे में डिस्कस करेंगे, बस इतना बता दो, वन मोलिक्यूल नहीं one mole of C O two बता दो कितना होता है। Six point zero two two ten की power twenty three C O two molecules होता है, ठीक है, वन मोल। तो इतने मॉलिक्यूल्स का इतना वन मोल है, one mole C O two, one mole, किसी का भी वन मोल दे रखा हो आप उसकी वैल्यू ग्राम में निकाल सकते हो, कुछ नहीं, उसके सभी मॉलिक्यूलर मास को ग्राम में लिख दो, कितना होता है, अभी भी कराता हूँ ऊपर forty four gram. One mole यही तो पढ़ा था हमने, वन मोल क्या होता है, वन मोल किसी का भी दे रखा हो, जैसे मान लो वन मोल सोडियम दे रखा है, कुछ नहीं है, ओके ट्वेंटी थ्री ग्राम। इतनी जल्दी कैसे बताया मैंने, मैंने तो इसका एटॉमिक मास देख लिया। वन मोल सल्फर बताओ, ठीक है थर्टी टू ग्राम, इतनी जल्दी कैसे बताया, सल्फर का मास देख लिया, एटॉमिक मास वही ग्राम में होगा, जो भी एटॉमिक मास है वो ग्राम में कर दो। दिस इज कॉल्ड आपके वन मोल का वही जो मास है, यानी एक मोल आप सल्फर ले लोगे, बहुत सारे सल्फर एक मोल में six point zero two ten की पावर ट्वेंटी थ्री सल्फर ले लोगे तो वजन करोगे तो उसका मास थर्टी टू ग्राम होगा। इस तरह एक मोल सोडियम ले लोगे, इतने सारे सोडियम, उसका वजन करोगे तो ट्वेंटी थ्री ग्राम होगा, ठीक है। तो वन मोल सी ओ टू का ये हो गया, तो इसकी वन मोल की जगह इतना ग्राम लिख सकते हैं। तो यार ये तो आंसर ही आ गया हमारा कि इतने सारे सी ओ टू मॉलिक्यूल का वजन कितना है फोर्टी फोर ग्राम। तो बताओ एक सी ओ टू मॉलिक्यूल जो पूछ रखा है उसका वजन कितना होगा, forty four divide by six point zero two ten की पावर ट्वेंटी थ्री डिवाइड कर दो seven point three zero into ten की पावर माइनस ट्वेंटी थ्री ग्राम आ गया एक मॉलिक्यूल सी ओ टू का वजन ग्राम में।
ठीक है, तो दो दो तरीके आपको पता होंगे कि कौन से तरीके से आप इसको बेटर कर पाओगे। अब बाकी के क्वेश्चन हम आ, कल की क्लास में करेंगे। कल की क्लास में हमें सिग्निफिकेंट फिगर भी करने हैं, ठीक है। तो आपको सिर्फ एक ही क्वेश्चन होमवर्क है, सिक्स को बताना कितना आंसर आया इसका। ये केंद्रीय विद्यालय में 2016 में पूछा गया था, ठीक है। तो सेंट्रल स्कूल, स्टेट स्कूल के तो क्वेश्चन आपके सामने है, बाकी सभी प्राइवेट स्कूल के जो क्वेश्चन है वो व्हाट्सएप ग्रुप में आपको सेंड कर दूंगा मैं, लास्ट ईयर के जितने भी सात आठ साल में पूछे गए क्वेश्चन है। अब दो क्वेश्चन और क्वेश्चन है वो हम कल की क्लास में करेंगे, ठीक है। और कल की क्लास में सिग्निफिकेंट फिगर जो वेरी वेरी इंपॉर्टेंट टॉपिक बताते हैं फर्स्ट चैप्टर का, वो भी कल की क्लास में होगा। तो थैंक यू सो मच। ये तीसरी क्लास थी इस चीज़ की, चैप्टर नंबर वन की। Thank you so much, take care.